नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वायरा के आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे 27 तारीख यानी 27 नवंबर प्रदोष के व्रत की। और मजे की बात यह है कि ये शुक्रवार भी है। आपको पता है कि आपने और हमने मिलकर शुक्रवार के महालक्ष्मी के व्रत उठा रखे हैं, तो लक्ष्मी जी की पूजा के साथ साथ प्रदोष का व्रत आ जाए यानी महागौरा की पूजा हो जाए, ओए होए, तो फिर बात ही क्या है। कार्तिक जाने ही वाला है, 27 तारीख तक हम पहुंच गए हैं, 30 तारीख कार्तिक का आखिरी दिन है, पूर्णमासी है। तो क्या मैं ऐसे मैजिकली उपाय कर सकती हूँ जिससे मेरी शादीशुदा जिंदगी अच्छी हो जाए? तो प्रदोष काल में आपको जैसे जैसे मैंने पूजा बताई है प्रदोषों के व्रत की वैसे करें। जैसे प्रदोष काल मतलब शाम के समय आपको आज शुक्रवार वाले दिन महालक्ष्मी की पूजा तो करनी है, लक्ष्मी चालीसा पढ़नी है, खीर का भोग लगाना है, लेकिन इसके साथ साथ मंदिर में जाकर आपको पंच मेवा, पांच तरह का मेवा या पंचामृत अर्पण करना है, जिसमें दूध, दही, शहद, घी और चीनी होता है। आप ये अर्पण जरूर करें। अगर ये संभव ना हो सके तो आप 27 तारीख की शाम को कम से कम शिवलिंग पर गंगा जल अर्पण जरूर करें, जिससे माँ गौरा की आपके ऊपर कृपा, परम कृपा बनी रहे। माँ गौरा कह लीजिए, पार्वती कह लीजिए, आप लक्ष्मी माँ कह लीजिए, माँ दुर्गा कह लीजिए, अगर आपको इनकी विशेष कृपा चाहिए तो आइए इस पर नजर डालें। आंवला नवमी पर मैंने आपको एक दिया बनाना सिखाया था। आज आप प्रदोष काल में एक मिट्टी का दिया लेकर उसमें आंवला रखकर, उसके ऊपर बत्ती रखकर घी के साथ आज आप शिवलिंग पर वो दीप अर्पण जरूर कर कराएं। कम से कम 108 या कम से कम 8 आंवले तो आज शिवलिंग पर अर्पण जरूर करें। आज अपने घर में रुद्राभिषेक करवाना या मंदिर में जाकर रुद्राभिषेक करवाना, इससे आपकी सेहत अच्छी होती है, आपकी तबीयत अच्छी होती है, आपका जीवन खूबसूरत होता है। सत्यनारायण भगवान की पूजा कथा करना भी इस दिन बेहद उत्तम होता है। शिवलिंग पर आज कम से कम 5 फल अर्पण जरूर करें। इंक्रीमेंट या प्रमोशन चाहिए आपको तो आपको कम से कम शिवलिंग पर आज एक मोती दान करना चाहिए। मोती आपको किसी भी पूजा की दुकान पे 100-150 रुपए में मिल जाएगा और भगवान की जो, भगवान से जो भी तमन्ना है वो तमन्ना जरूर बोलें बोलने के लिए। आज शाम के टाइम पर शिव मंदिर को पूरी तरह से साफ कर कर, झाड़ू पोछा कर कर अपनी किस्मत पे आई हुई धूल को, कोर्ट कचहरी के केसों को आप खत्म कर सकते हैं। शिवलिंग की पूजा प्रदोष वाले दिन, कार्तिक मास के प्रदोष पर, जो कि 27 नवंबर को है, जो कि कार्तिक मास का आखिरी प्रदोष है, इस पर अगर आप पूजा करेंगे तो आपका भाग्य निश्चित रूप से चमकेगा। आप कार्तिक मास के इस शुक्ल पक्ष में जो प्रदोष पड़ रहा है, जो कि शुक्रवार वाले दिन है, इस दिन मंदिर में सुगंधित अगरबत्तियां जलाएं। इस दिन शिवलिंग पर खीर बनाकर अर्पण जरूर करें। इस दिन आप मंदिर जरूर जाएं। लेकिन अब एक महा उपाय आपको बताऊंगी, मात्र एक उपाय जिसे करने से आपकी जिंदगी चमक जाएगी।
ये उपाय आपसे मैंने महाशिवरात्रि पर भी कराया था। आज आप बाजार जाकर एक ढोलची ले जाएं, घर से कोई बर्तन ले जाएं, कोई बॉटल ले जाएं, उसमें गन्ने का रस डलवा कर आ जाएं और जितना गन्ने का रस हो उसके अंदर 250 ग्राम शहद मिला लें। शहद और गन्ने का रस आपस में मिलाकर बॉटल को हिला लें या लोटे में डालकर शेक कर लें। अच्छे से शहद और गन्ने का रस जो है वो मिल जाए एकदम। उसके बाद ओम नमः शिवाय करते हुए केवल शिवलिंग पर अर्पण कर दीजिए। उसके बाद 5 बेल पत्थर आप शिवलिंग पर अर्पण कर दीजिए। आपकी इच्छा सरकारी नौकरी की है, आपकी इच्छा व्यापार की है, आपकी इच्छा खोए हुए प्यार को वापस पाने की है, आपकी इच्छा परिवार के पितृदोष को खत्म करने की है, आपकी इच्छा अपने शरीर में आई बीमारी को दूर करने की, जो भी इच्छा आपकी क्यों ना हो, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। आपका जीवन आगे बढ़ेगा, व्यवस्थित होगा और आपका मन बेहद प्रसन्न रहेगा। कार्तिक मास एक साल बाद आएगा, चतुर्मास संपूर्ण होने जा रहा है। ये चतुर्मास है। अब देव उठावन एकादशी पर भगवान सोकर उठ जाएंगे, मांगलिक कार्य शुरू हो जाएंगे, शादी विवाह पार्टियां फिर से आरंभ हो जाएंगी। और आपको इन उपायों का प्रदोष जब शुक्रवार वाले दिन पड़ता है तो महालक्ष्मी की विशेष कृपा आप पर होती है। आपकी हर मनोकामना जादुई तौर पर पूरी होगी और आपको लगेगा ये मैंने पहले क्यों नहीं किया। तो आप ये जादुई उपाय ज़रूर कर दें। कार्तिक का पावन महीना है, पूरे वर्ष हम इस महीने का इंतज़ार करते हैं। हमें अपनी ज़िंदगी में सौभाग्य चाहिए, अपनी ज़िंदगी में धन दौलत चाहिए। तो कार्तिक के इस पावन महीने में हमें गंगा स्नान करना चाहिए, क्योंकि कोविड का टाइम है और आर्थिक स्थितियां सबकी सही नहीं है। अगर आप वो नहीं भी कर पा रहे तो कम से कम अपने घर में जो पानी है, जितने भी दिन कार्तिक के रह गए उसमें गंगा जल मिलाकर स्नान ज़रूर करें। घर में गंगा जल ज़रूर छिड़कें। दीपावली पे मैंने गंगा जल, कपूर, फिटकरी और गुलाब जल को मिलाकर एक स्प्रे बॉटल आपसे बनवाई थी। उस स्प्रे बॉटल को पूरे घर में छिड़काव ज़रूर करें। आज शिव भगवान से अगर आपको कुछ भी चाहिए, अपने दिल की कोई भी मनोकामना आपको पूर्ण करवानी है, तो बहुत उत्तम दिन है, क्योंकि कार्तिक मास का आखिरी प्रदोष का व्रत है। अगर आपकी शादी नहीं हो पा रही है और आपको शादी चाहिए कि शादी हो जाए, तो आज माँ को पीली और लाल चूड़ियाँ गौरा माँ को अर्पण कर कराएं। सारी चूड़ियाँ एक एक दर्जन उनके सामने रख दें, उसमें से आधी चूड़ियाँ गौरा माँ को पहना दीजिए और आधी चूड़ियाँ कुंवारी लड़कियाँ घर लाकर पहन लें। और अगर आप लड़के हैं और आपको हुआ है कि मेरा विवाह हो जाए, मेरी शादी नहीं हो पा रही है राखी जी, तो आप एक प्यारी सी कलगी लेकर, जो दूल्हे की पगड़ी पर मोर पंख नहीं लगा होता, सुंदर सा वाइट पंख भी होता है, वो कलगी लेकर आज आप शिवलिंग पर अर्पण कर कर आएँ और शिवजी जी से कहें कि मैं जल्दी से दूल्हा बनना चाहता हूँ, क्योंकि शिवरात्रि पर ही शिवजी जी की शादी हुई थी और प्रदोष को महीने की शिवरात्रि कहा जाता है। तो भगवान की असीम कृपा आप पर होगी, आपका विवाह जल्द हो जाएगा, रास्ते खुल जाएंगे और ज़िंदगी सुलभ हो जाएगी, यानी आसान हो जाएगी। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। इस वक्त आप मुझे अपने और मेरे YouTube चैनल पर देख रहे हैं। जय माता दी। कमेंट्स में ज़रूर लिखिए कैसे हैं आप लोग। ज़्यादा से ज़्यादा फॉलोअर्स बढ़ाइए, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में इस वीडियो को शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो के बारे में बताइए।
आज गंगा जल ज़रूर पिएं, आज गंगा जल घर में भी ज़रूर छिड़कें, माता पिता की सेवा करें। आज अपने पति का भरपूर प्यार पाने के लिए अशोक के पेड़ के पास शाम के समय दीपक ज़रूर जलाएं। इससे भी आपके ऊपर भगवान की असीम कृपा और आशीर्वाद की प्राप्ति होती है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे वीडियो ज़रूर पसंद आ रहे होंगे। मेरा काम आपको कैसा लग रहा है, किन नए विषयों और टॉपिकों पर मैं वीडियो बनाऊँ, प्लीज़ आप मुझे तीनों नंबरों पर व्हाट्सएप कीजिए, अपनी वॉइस मैसेज भेजिए कि हम इन इन विषयों पर वीडियो देखना चाहते हैं। मैं उसी विषयों पर आने वाले टाइम में वीडियोज़ बनाऊंगी। और खुश रहें, मस्त रहें, बिंदास रहें। आगे देव उठावन एकादशी की वीडियो ज़रूर देखें आप, कैसे भगवान कार्तिकेय को, कैसे भगवान को खुश किया जा सके। कार्तिक के इस पावन महीने में कार्तिक की पूजा होती है, लेकिन आपने और हमने तो अभी तक कार्तिक देवता के लिए कुछ नहीं किया। क्या कर सकते हैं हम देव उठावन एकादशी पर कार्तिकेय जी के लिए, यानी कि शिव के पुत्र के लिए, ये मैं आपको अपनी आने वाली वीडियोस में ज़रूर बताऊंगी। खुश रहिए, मस्त रहिए, चेहरे पर एक मुस्कान रखिए, गर्म पानी खूब सारा पीजिए, अपने पास मोर पंख रखिए, फुल ऑफ एनर्जी रखिए और हमेशा अपने माता पिता का ख्याल रखिए, सबसे ज़्यादा अपना। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के अठहत्तर कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।